हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अभिषेक वर्मा और स्वागत है आपका हमारे चैनल study class पे। तो स्टूडेंट, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया है कि हम प्रथम वर्ष के विषय प्रश्न पत्र क्रमांक आठ, जिसमें हम हिन्दी भाषा शिक्षण की बात करेंगे। जी हाँ, क्षेत्रीय भाषा शिक्षण में हम हिन्दी भाषा शिक्षण के विषय के गेस पेपर यानी मॉडल प्रश्न पत्र की बात करेंगे, जो आने वाली डेट की परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए स्टूडेंट, बात करते हैं और देखते हैं तो महत्वपूर्ण प्रश्न कौन से हैं। तो बात करें इकाई एक की, तो इकाई एक पे अंक आवंटित है कुल तेरह। जी हाँ, कितने अंक आवंटित है? तेरह अंकों की इकाई है। तो महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करें तो इसमें प्रश्न क्रमांक एक क्या आ सकता है कि भाई भाषा का अर्थ एवं प्रकृति आपको पूछ सकता है। भाषा का आपको क्या पूछ सकता है भाई? अर्थ पूछ सकता है। भाषा का अर्थ क्या होता है, भाषा की प्रकृति क्या होती है, है ना, ये आपको पूछ सकता है। तो स्टूडेंट्स, अगर इन सवालों के आप जवाब चाहते हैं, इन सवालों को डिटेल में समझना चाहते हैं, तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को चेक कीजिए, आपको वहाँ पे सभी वीडियो लेक्चर मिलेंगे इस पूरे इकाई के हिन्दी भाषा शिक्षण के। साथ ही साथ डिटेल नोट्स चाहिए तो दिए गए नंबर पर संपर्क कीजिए, आपको नोट्स में मिलेंगे। और ऐसी और भी वीडियो देखना चाहते हैं आप सभी विषयों के, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर करना ना भूलें, उसके बाद ही वीडियो देखें। जी हाँ, अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर रख दो। तो चलिए स्टूडेंट देखते हैं भाषा का अर्थ, प्रकृति और स्वरूप। जी हाँ, प्रकृति और स्वरूप या फिर विशेषता आपको पूछ सकता है, या फिर विशेषता। भाषा का भाई आपको अर्थ पूछ सकता है, आपको भाषा की प्रकृति पूछ सकता है, भाषा की विशेषताएं पूछ सकता है। तो ये हो गया जो प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है यहाँ पर, ये आपको ध्यान रखना है। और मातृभाषा एवं राष्ट्रभाषा एवं संपर्क भाषा, अब जो हमारी हिंदी भाषा होती है वो मातृभाषा के लिए कैसे है, या मातृभाषा शिक्षण के उद्देश्य से मातृभाषा की अवधारणा, मातृभाषा से संबंधित आपको प्रश्न यहाँ पर पूछेगा। जी हाँ, मातृभाषा, मातृभाषा में आपको क्या क्या पूछ सकता है, तो मातृभाषा में आपको पूछ सकता है अवधारणा, क्या पूछ सकता है? मातृभाषा की अवधारणा आपको पूछ सकता है। और क्या पूछ सकता है आपको? मातृभाषा की भाई शिक्षा, या मातृभाषा की आ, हम कह सकते हैं मातृभाषा की अवधारणा क्या, मातृभाषा शिक्षण कैसे किया दिया जाता है, है ना, यह आपको सवाल पूछ सकता है। मातृभाषा अवधारणा, मातृभाषा शिक्षण और मातृभाषा जो है वो उसका उदाहरण कैसे दिया, मातृभाषा को सिखाया कैसे जाएगा, मातृभाषा शिक्षण। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे दो प्रश्न। बात करते हैं अगले प्रश्न की। देखिए प्रश्न क्रमांक तीन देखते हैं। तो प्रश्न क्रमांक तीन की बात करें भाई, तो यहाँ भारतीय संविधान और जो हमारी मातृभाषा है या हिंदी भाषा है उसका क्या महत्व है, क्या ये आपको दे सकता है। या फिर आपको बोल सकता है कि भाषा अर्जन की आवश्यकता क्यों है, भाषा क्यों सीखनी पड़ती है, भाषा अर्जन की आवश्यकता क्यों है। जी हाँ, भाषा सीखना क्यों जरूरी है, सवाल आपको पूछ सकता है। तो भाई इसका जवाब तो आप जानते हैं, और नहीं जानते तो चैनल की प्लेलिस्ट चेक करो, वीडियो देख लो पूरे, आप वीडियो लेक्चर सभी पार्ट के डिटेल में मैंने पढ़ाया हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, भाषा अर्जन की आवश्यकता आपको पूछ सकता है, या आपको पूछ सकता है कि भाई मातृभाषा की जो है वह संतुलित व्यक्तित्व के विकास के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, या मातृभाषा जो है कैसे ज़रूरी है, आपका सवाल पूछ सकता है ना, हिंदी भाषा का महत्व। अब यहाँ पर मैंने आपको भाषा का है, भाषा का यहाँ प्रश्न पूछ रहा है, भाषा का अर्थ, भाषा की प्रकृति विशेषताएं। तो भाई हम पढ़ रहे हैं हिन्दी भाषा शिक्षण विषय, तो यहाँ पर हिंदी भाषा के ऊपर लिखने भी आ सकता है, या देखिएगा हिंदी भाषा की जानकारी ले लीजिएगा आप, ठीक है। हिंदी भाषा से जुड़े सवाल आपको करने ही करने हैं, ये सवाल आपको आने ही आने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर देख लेते हैं भाई, और यहाँ पर आपको प्रश्न क्या मिल सकता है, पांचवा प्रश्न क्या मिल सकता है आपको कि प्रथम भाषा से आप क्या समझते हैं, द्वितीय भाषा से आप क्या समझते हैं, यानी प्रथम भाषा क्या होती है, है ना, ये सवाल पूछ सकता है। या पूछ सकता है आपको द्वितीय भाषा, जी हाँ द्वितीय भाषा भी पूछ सकता है आपको, द्वितीय भाषा, द्वितीय भाषा क्या होती है ये भी पूछ सकता है, सेकंड लैंग्वेज जिसे हम बोलते हैं द्वितीय भाषा, वो भी आपको द्वितीय भाषा जो होती है वो भी आपको पूछ सकता है। तो ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है इस इकाई से, जी हाँ, तो ये प्रश्न भी आपको पूछ सकता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। फिर आपको पूछ सकता है कि राष्ट्रभाषा और राजभाषा के बीच अंतर बताइए, जी आपको पूछ सकता है राष्ट्रभाषा और राजभाषा, जी हाँ राष्ट्रभाषा और राजभाषा, इसके बारे में आपको पूछ सकता है कि राष्ट्रभाषा क्या होती है, राजभाषा क्या होती है, इसके बीच का अंतर बतलाइए, ये आपको पूछ सकता है। जी हाँ, राष्ट्रभाषा और राजभाषा के बीच अंतर, और या फिर आपको पूछ सकता है इसका मतलब क्या है। तो इकाई एक से कुल तेरह अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे और कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न पूछ सकते हैं मैंने आपके सामने यहाँ पर लिख दिया है। तो स्टूडेंट्स आप इसको लिख सकते हैं वीडियो को रोककर, या फिर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो बढ़िया बात करते हैं हम इकाई दो की। तो बात करें इकाई दो की, तो इकाई दो पे जो अंक आवंटित है कुल बारह, जी हाँ इकाई दो पर जो अंक आवंटित है कितने हैं, बारह अंक आवंटित है। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट प्रश्न जो पूछ सकता है उसकी बात हम कर लेते हैं सीधे सीधे। तो मैं डायरेक्टली बात करूँ तो यहाँ पर आपको पूछ सकता है श्रवण कौशल के ऊपर सवाल पूछ सकता है आपको, श्रवण कौशल, जी हाँ श्रवण कौशल। और दूसरा आपको पूछ सकता है भाई प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर लेखन कौशल। इन दो चीज़ों से पूरा पूछा जो सवाल तो है पूछेगा ही पूछेगा, जी हाँ श्रवण कौशल और लेखन कौशल, इन दोनों के ऊपर जुड़ा हुआ सवाल आपको पूछेगा ही पूछेगा। इस बात का ध्यान रखना है कि श्रवण कौशल की विधि क्या है, लेखन कौशल की विधि क्या है, ये कैसे होगा ये। और एक प्रश्न यहाँ से पूछ सकता है कोई पठन अभ्यास के बारे में, पठन अभ्यास के बारे में बतलाइए, पठन अभ्यास के सोपानों के बारे में बतलाइए, है ना, पठन अभ्यास के बारे में ऐसा प्रश्न आपको पूछ सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है पठन अभ्यास से जुड़ा हुआ है ना। तो श्रवण कौशल का विकास या श्रवण कौशल की विशेषता, है ना, ऐसा आपको पूछ सकता है, ठीक है। श्रवण कौशल, लेखन कौशल, इन सब का विकास, इन सबको कैसे सुधारेंगे, ये आपको सवाल पूछ सकते हैं। तो इनको भाई ध्यान में रखिए आप, ठीक है। और यहाँ पर एक सवाल पूछ सकता है आपको कैसा, भाषाई कौशल के बारे में, सीधा सीधा डायरेक्टली कि भाषाई कौशल के बारे में बतलाइए। चौथा सवाल क्या पूछ सकता है, भाषाई कौशल के बारे में बतलाइए, जी हाँ भाषाई कौशल के बारे में बतलाइए। ये सवाल भी आपको पूछ सकता है कि भाषाई कौशल क्या है, इससे आप क्या समझते हैं, ये सवाल आपको पूछ सकता है। तो ये हमारे सवाल जो है महत्वपूर्ण सारे चार प्रश्न तो यहीं पर हो गए। अब मैं पांचवा प्रश्न तो आपको बताऊं पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट होगा, वो देखिए कि मौन वाचन से आप क्या समझते हैं भाई, मौन वाचन और सस्वर वाचन, या देखिएगा मौन वाचन और सस्वर वाचन, ठीक है, सस्वर वाचन यानी चुप होकर पढ़ना और बोलकर पढ़ना, ठीक है, ये दो तरह के वाचन होते हैं। इन दोनों के बीच का डिफरेंस आपको अंतर पूछ सकता है, इन दोनों के आपको परिभाषा भी पूछ सकता है, इन दोनों की विशेषताएं भी पूछ सकता है, लाभ हानि भी पूछ सकता है। याद रखिएगा, मौन वाचन और सस्वर वाचन, ये गारंटी इनमें से एक सवाल जो आएगा ही आएगा, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारी बातें जो ये प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट है इकाई पाँच, इकाई दो से है ना, इकाई दो के। अब हम बढ़ते हैं अगली इकाई की तरफ, इकाई तीन की बात करते हैं। तो इकाई तीन जो है उस पर अंक आवंटित है बारह। कितने अंक आवंटित है इसके ऊपर? बारह अंक आवंटित है इकाई तीन से। तो यहाँ आपको एक प्रश्न पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, वो भाषाई कौशल के बारे में। जी हाँ, आपको प्रश्न पूछ सकता है भाषाई कौशल के बारे में बतलाइए, या भाषाई कौशल क्या से क्या आशय है, भाषाई कौशल का विकास कैसे कर सकते हैं, भाषाई कौशल क्या है, ऐसा सवाल आपको पूछ सकता है ना। भाषाई कौशल क्या है, ये सवाल आपको पूछ सकता है। या फिर पूछ देगा कि भाई इसके विकास के लिए किन किन बातों को ध्यान रखना आवश्यक है, ये आपको पूछ सकता है। और यहीं पर आपको भाई और भी आपको पूछ सकता है श्रवण कौशल के बारे में भी पूछ सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इकाई दो ये पूछ देगा कि श्रवण कौशल के विकास कैसे होगा, श्रवण कौशल का विकास, भाषा कौशल का विकास, है ना, श्रवण कौशल का विकास और भाषा कौशल का विकास, यह आपको जो है इनके विकास पूछ सकता है। आपको श्रवण कौशल का विकास और भाषा कौशल का विकास, ये दो आपको पूछ सकते हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण सवाल है जो इस इकाई से आपको आएंगे, क्योंकि पहले भी d.el.ed की परीक्षा में पूछ चुके हैं और भी पूछने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। तो पठन के तरीके जो होते हैं, पठन के प्रकार बतलाइए, है ना, ये आपको पूछ सकता है। या फिर आपको पूछ सकता है कि पठन के प्रकार के बाद पठन संबंधी जो त्रुटियां हैं, गलतियां, उसे कैसे दूर करेंगे, है ना। तो इस प्रकार के प्रश्न जो आपसे पूछ सकता है, इसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पठन के बारे में। अब पठन में दो होते हैं, आपको मालूम ही है, पहले से ही मैंने अभी जस्ट बताया, मौन पठन और मौन वाचन जिसे कहते हैं, और सस्वर वाचन, सस्वर पठन जिसे कहते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आपको पूछ सकता है, इसे भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, जो बहुत बहुत महत्वपूर्ण है ये क्वेश्चंस। इसके बाद बात करते हैं अगले क्वेश्चंस की। तो वही बात करूं मैं कुछ अगले और प्रश्न उत्तरों की जो बहुत महत्वपूर्ण है, उनकी बात करें तो देखो यहाँ पर आपको पूछ सकता है हिंदी भाषा में रचना शिक्षण का अर्थ बताइए। हिंदी भाषा में रचना शिक्षण का अर्थ, हिंदी भाषा में रचना शिक्षण के उद्देश्य में, हिंदी भाषा शिक्षण में रचना शिक्षण का उद्देश्य बताना है, ठीक है। हिंदी भाषा में रचना शिक्षण के जो उद्देश्य है, रचना शिक्षण के उद्देश्य आपको बतलाने हैं, ठीक है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आप ध्यान रखेंगे, रचना शिक्षण के उद्देश्य बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। ये पांचवा प्रश्न की बात करें अगर पांचवें प्रश्न की, तो भाई पांचवा प्रश्न आपको पूछ सकता है लेखन में उचित विराम चिन्हों का क्या महत्व है। लेखन में उचित विराम चिन्ह या सिर्फ विराम चिन्ह का महत्व क्या है, ऐसा पूछेगा, आपको ध्यान रखना है। उचित विराम चिन्ह यानी सही जगह पर सही सिंबल, विराम चिन्ह लगाने से क्या आशा है ना, लेखन में विराम चिन्ह का क्या महत्व है, ऐसा आपको पूछ सकता है। भाई इसी का तो पूरा महत्व है, पूरे सेंटेंस का, पूरे शब्द का जो है पूरा का पूरा वाक्य का अर्थ बदल सकता है सिर्फ इसके वजह से। तो आपको ध्यान रखना है लेखन में उचित विराम चिन्ह का क्या आशय है, ऐसा सवाल भी यहाँ से पूछ सकता है, बहुत महत्वपूर्ण है। तो वही बात करते हैं एक और प्रश्न की बात कर दूं, मैं यहाँ से बता दूं तो आपको पूछ सकता है देखो और कहो प्रविधि क्या है। ध्यान रखिएगा इसको भाई, देखो और कहो प्रविधि, देखो और कहो प्रविधि क्या है, ये आपको पूछ सकता है। देखो और कहो प्रविधि क्या है, इसके बारे में सवाल आपको पूछ सकता है, तो ये पढ़कर जरूर जाइएगा। तो ये छह प्रश्न जो हो गए बहुत महत्वपूर्ण, मैंने आपको बताया इकाई तीन से, इन्हें आप रोक कर लिख लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए या टिक कर लीजिए अपनी किताबों में, ठीक है। और नोट्स चाहते हैं इन सभी के तो दिए गए नंबर पर संपर्क कीजिए, WhatsApp पर सिर्फ मैसेज कीजिएगा, कॉल नहीं, सिर्फ मैसेज करना है, आपको नोट्स मिल जाएंगे बहुत ही कम पैसे में, बहुत कम दाम में। बात करें वहीं चौथी इकाई की, तो भाई चौथी इकाई की बात करें तो चौथा इकाई जो है उस पर अंक आवंटित है कुल तेरह। कितने अंक आवंटित है? तेरह। और भाई ये जो चौथी इकाई है ये गद्य और पद्य शिक्षण पर आधारित है। जी हाँ, गद्य और पद्य पे। तो यहाँ पर सारे सवाल उसी से संबंधित होंगे। पहला शब्द भाई आपका यही होगा कि आपको क्या करना है, आ, हिंदी के गद्य शिक्षण के बारे में बतलाना है। हिंदी की गद्य शिक्षण कैसे सिखाया जा सकता है, हिंदी का गद्य शिक्षण कैसे होगा, गद्य शिक्षण कैसे सिखाया जाएगा, ये सवाल। दूसरा भाई ये सेम होता है पद्य के लिए भी, है ना। हिंदी का पद्य शिक्षण आपको पूछ देगा, हिंदी में पद्यांश कैसे पढ़ाया जाता है, कविता कैसे पढ़ाई जाती है, ये आपको पूछ सकता है। हिंदी का गद्य शिक्षण और हिंदी का पद्य शिक्षण आपको पूछ सकता है। वो बात करें दूसरे प्रश्न की, दूसरा प्रश्न आपको जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्या पूछ सकता है, तो कविता शिक्षण के उद्देश्य तथा विशेषताएं, ठीक है। तो ये पद में ही आता है, कविता जो शिक्षण है उसके भाई उद्देश्य आपको पूछ सकता है। कविता शिक्षण के क्या पूछेगा आपको, उद्देश्य पूछ सकता है। क्या पूछ सकता है? उद्देश्य। आपको क्या पूछ सकता है? और विशेषताएं पूछ सकता है। कविता शिक्षण के विशेषताएं भी पूछ सकता है आपको, क्या आपको ध्यान रखना है, क्या विशेषताएं होती हैं, ठीक है। और इनका महत्व वगैरह जो है पूछ सकता है आपको, क्या महत्व है आ, कविता शिक्षण करने से, कविता सिखाने से, है ना। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये प्रश्न जो आपको पूछ सकते हैं। और महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करूं मैं तो यहाँ पर और तीसरा महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको पूछा जा सकता है वो हो सकता है कि लिखित रचना के प्रकार बतलाइए। क्या पूछ सकता है? लिखित रचना के प्रकार बतलाइए। जी हाँ, लिखित रचना के प्रकार बतलाइए। इन सभी के उत्तर आपको नोट्स में मिल जाएंगे, दिए गए नंबर पर संपर्क कीजिए। लिखित रचना के प्रकार बतलाइए, ये सवाल भी आपको पूछ सकता है, ठीक है। तो ये हो गया। और प्रश्न आपको क्या पूछ सकता है भाई, रचना शिक्षण के बारे में बतलाइए। रचना शिक्षण जो है उसके बारे में बतलाइए। रचना शिक्षण का आपको क्या क्या पूछ सकता है भाई, महत्व और उद्देश्य। जी हाँ, रचना शिक्षण क्या होता है, रचना कैसे की जाती है, रचनात्मक कैसे, रचना शिक्षण के भाई आपको क्या पूछ सकता है, महत्व, ठीक है। दूसरा क्या पूछ सकता है भाई, विशेषताएं, आपको विशेषताएं पूछ देगा, है ना, महत्व पूछेगा, विशेषताएं पूछेगा। और आपको क्या पूछ सकता है भाई इसमें रचना शिक्षण में आपको पूछ सकता है उद्देश्य, इसके उद्देश्य भी पूछ सकता है आपको, ठीक है। महत्व, विशेषताएं और उद्देश्य, ये तीन चीजें आपको रचना शिक्षण के बारे में पूछी जा सकती हैं। और तो यहाँ पर आपको और भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, मैं बता दूं आपको। और क्या प्रश्न पूछा जा सकता है, प्रश्न क्रमांक पांचवा, तो यहाँ पर वाचन मुद्रा या संवाद वार्तालाप पर, है ना, संवाद या वार्तालाप क्या होता है इसके बारे में पढ़ाना, वार्तालाप, ठीक है, ये पूछ सकता है आपको। और आपको क्या पूछ सकता है यहाँ पर भाई, कक्षा कक्ष वार्तालाप में या फिर वाचन मुद्रा से आप क्या समझते हैं, आपको पूछ सकता है, ये भी पूछ सकता है। आपको निबंध कई रचना के भेद आ सकते हैं, निबंध रचना के भेद बतलाइए, निबंध रचना के भेद, ये सवाल भी आपको पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है। निबंध रचना के भेद बतलाइए, कितने भेद होते हैं निबंध रचना के। तो इस प्रकार के सवाल जो हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपको पूछ सकते हैं। तो यहाँ से देख लीजिए भाई, छः क्वेश्चन से इकाई चार से आप रोक कर लिख सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगली इकाई की तरफ, इकाई पाँच। इकाई पाँच पर अंक आवंटित है कुल दस। जी हाँ, इकाई पाँच पर कितने अंक आवंटित हैं? कुल दस अंक आवंटित हैं इकाई पाँच जो पाँच है इसके ऊपर, ठीक है। तो बात करें इकाई पाँच के महत्वपूर्ण प्रश्नों की, भाई इकाई पाँच के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों में आएगा व्याकरण शिक्षा के बारे में बतलाइए, व्याकरण क्यों सिखाते हैं, व्याकरण यानी कि ग्रामर क्यों सिखाया जाता है, ठीक है। तो व्याकरण शिक्षण के बारे में बतलाइए, ठीक है, यही क्यों पढ़ाते हैं सबसे पहला। दूसरा भाई पूछ सकता है आपको क्या, हिन्दी भाषा शिक्षण में व्याकरण का महत्व है। जी हाँ, हिंदी भाषा को सिखाने में व्याकरण का, ग्रामर का क्या रोल है, हिन्दी भाषा शिक्षण में व्याकरण का महत्व है, ये आपको ध्यान रखना है। हिन्दी भाषा शिक्षण में व्याकरण का महत्व, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। व्याकरण का महत्व, ये हिन्दी भाषा शिक्षण में व्याकरण का जो महत्व है वो आपको लिखना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये है यहाँ पर, ये भी क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट आपको बार बार पूछ सकता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तीसरा प्रश्न जो आपको यहाँ से पूछ सकता है वो क्या होगा वो देख लीजिए भाई। तीसरा प्रश्न जो आपको यहाँ से पूछ सकता है वो होगा कि ध्वनि क्या है, ध्वनि के बारे में पूछ सकता है कि ध्वनि क्या है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। व्हाट इज़ साउंड, ध्वनि क्या है, इसके बारे में आपको सवाल पूछ सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ध्वनि के बिना भाषा की कल्पना असंभव है, ध्वनि के बिना भाषा की कल्पना नहीं की जाती, इस कथन को समझाइए, ऐसा सवाल आपको पूछ सकता है। क्या प्रश्न पूछेगा आपको, ध्वनि के बिना भाषा की कल्पना नहीं की जा सकती, इस पर कथन लिखिए, या फिर ध्वनि के बिना भाषा की कल्पना जो है असंभव है, इस पर आप एक लिखिए कथन, ठीक है। तो ये हो गया भाई ध्वनि के बारे में। भाषाई ध्वनि से आप क्या समझते हैं, या फिर आपको स्वर पूछ सकता है भाई कि स्वर एवं व्यंजन का वर्णन कीजिए, स्वर एवं व्यंजन का वर्णन कीजिए भाई। स्वर एवं व्यंजन के ऊपर आपको भी सवाल पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है कि स्वर और व्यंजन के ऊपर कोई सवाल पूछ दे, स्वर क्या होते हैं, व्यंजन क्या होते हैं ना, ये पूछ सकता है वो। स्वर एवं व्यंजन, स्वर एवं व्यंजन के बारे में पूछे, स्वर एवं व्यंजन के बारे में आपको पूछ सकता है। पूरा पढ़कर ये कितने स्वर होते हैं, कितने व्यंजन होते हैं, पूरा पढ़ के रखिएगा, ठीक है। आपको और सवाल क्या पूछ सकते हैं यहाँ पर भाई, प्रश्न क्रमांक पाँच जो आपको पूछ सकता है यहाँ पर, वो पूछ सकता है कि वाक्य किसे कहते हैं। अब क्या प्रश्न पूछेगा आपको, वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य के प्रकार बतलाइए, वाक्य की रचना बतलाइए, वाक्य किसे कहते हैं, ठीक है, ये सवाल पूछ सकता है। फिर वाक्य के आपको प्रकार पूछ सकता है भाई, वाक्य के प्रकार पूछ सकता है, या वाक्य के रचना भी आपको पूछ सकता है। तो इस प्रकार के सवाल आपको पूछ सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और सवाल यहाँ से क्या पूछ सकता है, एक और सवाल मैं आपको बताऊं यहाँ पर प्रश्न क्रमांक छः जो पूछ सकता है कि भाई इसमें आपको पूछेगा कि ध्वनि की विशेषताएं लिखिए या शब्द कितने प्रकार के होते हैं, इस प्रकार का कुछ भी आपको पूछ सकता है, ठीक है। आपको यहाँ से तत्सम और तद्भव शब्द भी पूछ सकता है। तत्सम शब्द कौन से, तत्सम तथा तद्भव, ये हमें दसवीं और ग्यारहवीं में पढ़ना होता है।
तत्सम तथा तद्भव शब्द के बारे में भी पूछ सकता है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो इन महत्वपूर्ण छह प्रश्न जो हैं आपको इकाई पाँच से पूछे जा सकते हैं, मैंने आपको बता दिए हैं। वो बात करते हैं इकाई छः की। जी हाँ, इकाई छः की बात कर लेते हैं। इकाई छः के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करें तो इकाई छः के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो पे भाई इकाई छः जो अंक दस इस पे आवंटित है, दस नंबर इस पे मिलेंगे, ठीक। इसमें बात करें अगर प्रश्नों की तो पहला प्रश्न देखिए भाई, इकाई छः का पहला प्रश्न आपको पूछ सकता है कि मूल्यांकन क्या है। क्या पूछ सकता है आपको? मूल्यांकन के बारे में पूछ सकता है, मूल्यांकन क्या है, ठीक है, ये आपको पूछेगा मूल्यांकन के बारे में, मूल्यांकन क्या है। यहाँ आपको कई प्रकार के मूल्यांकन पूछेगा, जैसे कि सतत मूल्यांकन क्या है, आकलन क्या है, ऐसे प्रकार के आपको जो प्रश्न है पूछ सकता है। मूल्यांकन क्या है, मूल्यांकन की आपको विशेषता पूछ सकता है भाई, मूल्यांकन का अर्थ और विशेषता, मूल्यांकन का अर्थ और क्या पूछ सकता है आपको, विशेषता, मूल्यांकन करने की विशेषताएं क्या है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वही बात करें अगले प्रश्न की तो प्रश्न क्रमांक दो जो आपको यहाँ से आ सकता है, क्या आ सकता है भाई कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन क्या है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन क्या है, ये भी आपको पूछ सकता है, इस बात को भी ध्यान रखना है आपको। मूल्यांकन, सतत एवं मूल्यांकन, व्यापक मूल्यांकन क्या है, इसको भी आपको बताना होगा, तो ये आपको पूछ सकता है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और क्या पूछ सकता है कि भाई भाषा शिक्षण में मूल्यांकन का क्या महत्व है, भाषा सिखाने में मूल्यांकन क्या महत्व है, भाषा शिक्षण में मूल्यांकन का महत्व है, भाषा शिक्षण में मूल्यांकन का क्या रोल है, क्या भूमिका है, क्या महत्व है, भाषा शिक्षण में मूल्यांकन का महत्व, ये सवाल भी आपको पूछ सकता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हो गए भाई तीन प्रश्न। बात करें और प्रश्न की तो किसी प्रश्न पत्र की विशेषता बतलाइए, किसी भी क्वेश्चन पेपर या प्रश्न पत्र की क्या विशेषता होती है, कैसे प्रश्न उसमें होते हैं, प्रश्न पत्र की विशेषता बतलाइए। आप सब शिक्षक बनने जा रहे हैं तो आपको प्रश्न बताना पड़ेगा, है ना, विशेषताएं बतलाइए। आपको आगे चल के प्रश्न पत्र बनाना होगा तो आप क्या करेंगे भाई, प्रश्न पत्र के बारे में आपको पढ़ना जरूर है, आपको आगे काम आने ही वाला है, ठीक है, प्रश्न पत्र के बारे में। और आपको क्या पूछ सकते हैं यहाँ पर भाई, आपको यहाँ से पूछ सकता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर क्या होते हैं भाई, वस्तुनिष्ठ परीक्षण किसे कहते हैं, वस्तुनिष्ठ परीक्षण किसे कहते हैं, वस्तुनिष्ठ परीक्षण किसे कहते हैं, ऑब्जेक्टिव वाले परीक्षण किसे कहते हैं, ये आपको पूछ सकता है। वस्तुनिष्ठ जो है वो किसे कहते हैं, वस्तुनिष्ठ परीक्षण जो किसे कहते हैं, किस प्रकार के प्रश्न होते हैं आपको पूछ सकता है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, हो गया, ठीक है। और आपको क्या पूछ सकता है, निदानात्मक प्रशिक्षण क्या है भाई, या मूल्यांकन कह सकते हैं, निदानात्मक परीक्षण क्या है, निदानात्मक, जी हाँ, जहाँ निदान किया जाए तो निदानात्मक परीक्षण क्या है, ये आपको पूछ सकता है। निदानात्मक भाई परीक्षण ये आपको पूछ सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, ये भी आपके इसमें आ सकता है। ये आपको पूछ सकता है वार्षिक योजना क्या होती है, बच्चों का आकलन क्यों किया जाना चाहिए, बच्चों का आकलन क्यों होना चाहिए, ये क्या होता है ना। तो आपको एक और सवाल पूछ सकता है आकलन के ऊपर, आकलन क्या है, ठीक है, आकलन ये क्या है, आकलन क्या होता है, आकलन कैसे किया जा सकता है आपको पूछ सकता है। सतत मूल्यांकन की विशेषता, उपयोगिता, ये भी आपको पूछ सकता है। तो इस प्रकार के जो है बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। और यहाँ पर आपको एक और प्रश्न ध्यान रखना है, इकाई योजना क्या होती है, इकाई योजना के बारे में, जी हाँ, इकाई योजना के बारे में बतलाइए, इकाई जो योजना होती है उसके बारे में बतलाइए, इकाई योजना का महत्व या इकाई योजना की आवश्यकता, इकाई योजना की विशेषताएं, है ना, इकाई योजना की भाई इसकी क्या क्या पूछ सकता है आपको, महत्व पूछ सकता है आपको, इसका और क्या पूछ सकता है भाई, विशेषता पूछ सकता है इकाई योजना का विशेषता क्या है, है ना, ये सब आपको पूछ सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो स्टूडेंट्स ये जो मैंने आपको प्रश्न उत्तर बताए, ये सारे प्रश्न उत्तर जो हैं ये पूरे के पूरे छः इकाई के इस विषय हिन्दी भाषा शिक्षण के हैं। तो स्टूडेंट्स आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। यही प्रश्न आपको d.el.ed की परीक्षा में पहले भी पूछे गए थे और अभी की परीक्षा में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो देखते रहिए हमारा channel study class. Channel subscribe नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर रख दे और प्लेलिस्ट चेक करें, आपको सभी विषयों के वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए स्टूडेंट मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए हमारा चैनल study class.